SUBSCRIBE कीजिए Sumit Online Classes को और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए इसी तरह की वीडियो देखने के लिए। Sumit Online Classes के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर छियालीस, कहते हैं on first April two thousand fifteen, तो ये ओपनिंग की बात की जा रही है, स्टार्टिंग की। ए और बी दो पार्टनरशिप के अंदर एंटर करते हैं और कंट्रीब्यूट करते हैं सिक्सटी थाउजेंड और ये फोर्टी फाइव थाउजेंड, मतलब दोनों पैसे लगाते हैं बिजनेस के अंदर। लिखा है एग्रीड जो शेयर प्रॉफिट लॉस है उसको एग्री करते हैं, कैसे करते हैं, तीन दो रेशियो के अंदर। और बी को क्या दी जाएगी, सैलरी दी जाएगी साल की बारह हजार। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, कैपिटल लगाई है जो उन्होंने सिक्सटी थाउजेंड और फोर्टी फाइव थाउजेंड, इसके ऊपर इंटरेस्ट अलाउ किया जाएगा टेन परसेंट पर एनम। कहता है ड्यूरिंग the year, देखते हैं ए ने ड्रॉइंग की है नाइन थाउजेंड और बी ने ड्रॉइंग की है अट्ठारह हजार, ठीक है। उसके बाद कहता है ड्रॉइंग की है, इसके ऊपर इन्होंने इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग पे किया है ए एंड बी ने, कितना पे किया है वन फिफ्टी और टू टेन, ठीक है रिस्पेक्टिवली। प्रॉफिट लिखा है thirty first March two thousand sixteen before above mention adjustment, कोई एडजस्टमेंट नहीं की है, थर्टी फाइव थाउजेंड है। लिखा है show distribution of profit, prepare करो profit and loss appropriation account of the firm और कैपिटल अकाउंट भी बना दो पार्टनर का, ठीक है। तो यहाँ पर पार्टनर कितने हैं, दो पार्टनर है और बिजनेस के अंदर पैसा लगाते हैं। तो कौन है पार्टनर, ए है पार्टनर और बी पार्टनर है, ए पार्टनर है और बी पार्टनर है। पैसा लगाते हैं तो क्या हो जाएगा, बाय बैंक, पैसा लगाया कितना सिक्सटी थाउजेंड और सेकंड ने कितना लगाया फोर्टी फाइव थाउजेंड, ठीक है। क्वेश्चन क्या नेक्स्ट क्या कहता है, रेशियो क्या है, तीन दो रेशियो है। उसके बाद बी को क्या देनी है, सैलरी देनी है और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है, तो दे देंगे टू इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, किसको देनी है, ए को देनी है और बी को देनी है। ए ने कितनी कैपिटल लगाई थी साठ हजार, कितना देना है टेन परसेंट, तो सिंपल है छह हजार, कितना हो जाएगा आपका सिक्स थाउजेंड। नेक्स्ट का कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव हंड्रेड, दोनों को ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा ये दस हजार पाँच सौ। यहाँ क्या लिखेंगे, बाय इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, कितना है ये, ये है छह हजार और ये है चार हजार पाँच सौ, ठीक है। नेक्स्ट क्या कहता है क्वेश्चन, कहता है सैलरी देनी है किसको, बी को दे देंगे भाई, बाय टू किसको देनी है, बी को, बी कैपिटल अकाउंट, सैलरी देनी है कितनी बारह हजार, दे दो भाई। नेक्स्ट यहाँ क्या लिखेंगे, बाय सैलरी, ठीक है। सैलरी किसको दी है, ये बी को दी है, कितने दी है बारह हजार, ए को मिलेगा नहीं कुछ। नेक्स्ट कहता है विड्रॉइंग करती है, ए भी निकालता है और बी भी निकालता है, तो यहाँ क्या लिखेंगे टू ड्रॉइंग, ठीक है ना। कितने निकाले इसने, निकाले नाइन थाउजेंड और इसने कितने निकाले एटीन थाउजेंड। कहता है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कितना पे किया गया वन फिफ्टी और टू टेन, ठीक है।
नेक्स्ट कहता है इंटरेस्ट, तो इंटरेस्ट आपके लिए इनकम है, यहाँ क्या आ जाएगा बाय नेट प्रॉफिट, और आउटर कॉलम में लिख देंगे क्योंकि कोई लोन के कोई केस ही नहीं है। और थर्टी फाइव थाउजेंड हमारे को क्या था, प्रॉफिट था। बाय क्या लिखेंगे, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, किससे मिली है, ए से और बी से। ए से कितने मिले हैं एक सौ पचास और बी से कितने मिले हैं दो सौ दस। दोनों को ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा जीरो सिक्स और थ्री। यहाँ क्या आ जाएगा बाय, यहाँ करेंगे टू इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, ठीक है। ड्राइंग के ऊपर इंटरेस्ट कितना लगाया गया वन फिफ्टी और टू टेन, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन क्या कहता है, जो प्रॉफिट है उसको आप क्या करो, डिस्ट्रीब्यूट कर लो, लेकिन जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है वो क्या है, तीन रेशियो दो हमारी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो रहने वाली है। तो टोटल करो तो ये कितना आ जाएगा thirty five thousand three sixty, ये भी कितना आ जाएगा thirty five thousand three sixty. इसमें से thirty five thousand three sixty में से माइनस करो, कितना माइनस करोगे, ये करोगे आप बाईस हजार पाँच सौ, माइनस करो बाईस हजार पाँच सौ, तो आपके पास कितने बचेंगे बारह हजार आठ सौ साठ, ठीक है। और ये तीन दो कितने होते हैं पाँच, तो बारह आठ सौ साठ को कितने से डिवाइड करोगे पाँच से, तो हर हिस्से में कितना आ जाएगा, डिवाइड करोगे पाँच से तो कितना आ जाएगा हर हिस्से में पच्चीस बहत्तर, ये हर हिस्से में आ जाएगा एक पार्ट के अंदर। एक को कितने देने हैं, तीन पार्ट देने हैं, इंटू थ्री, तो हमारे पास कितने आ जाएंगे, यहाँ लिखेंगे to profit transfer to partner capital account, किसके कैपिटल में ए और बी। ए के हिस्से में कितने जाएंगे तीन हिस्से, तो कितना आएगा सेवन सेवन वन सिक्स, और बी के पार्ट में कितने जाएंगे दो हिस्से, तो पच्चीस और बहत्तर को कितने से करोगे दो से मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, इंटू टू, तो ये कितना आ जाएगा पाँच हजार एक सौ चवालीस, दोनों को ऐड कर दोगे यहाँ। यहाँ क्या आ जाएगा by profit and loss appropriation, ठीक है, कितना आएगा सात सात एक छः, और यहाँ कितना आ जाएगा फाइव वन फोर फोर, ठीक है। अब इनको क्या कर देते हैं, टोटल कर देते हैं। फोर्टी फाइव थाउजेंड पहले से थी, फोर्टी फाइव थाउजेंड प्लस कितना था four point five thousand, plus कितना था ट्वेल्व थाउजेंड, प्लस कितना था five thousand one forty four, तो हमारे पास कितना आ जाएगा, हमारे पास आंसर आ जाएगा sixty six thousand six four four. यहाँ भी कितना आ जाएगा sixty six thousand six four four, और इसमें से माइनस क्या करोगे आप, माइनस करोगे एटीन थाउजेंड, और माइनस क्या करोगे दो सौ दस, माइनस करोगे दो सौ दस, ठीक है। तो आपका आंसर कितना आएगा Forty eight thousand four thirty four, ठीक है। ये किसका आ जाएगा, टू बैलेंस कैरिड डाउन, किसके, बी में। अगर ए की बात करें तो sixty thousand plus six thousand plus seven thousand seven one six, तो हमारे पास आंसर कितना आएगा, seventy three thousand seven one six, seventy three thousand seven one six. इसमें से आप क्या माइनस करोगे, एक तो माइनस करना है वन फिफ्टी और एक क्या माइनस करना है इसमें से नाइन थाउजेंड, ठीक है। तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, सिक्सटी फोर थाउजेंड और ये फाइव सिक्स सिक्स। तो ऐसे आपने क्वेश्चन के अंदर डील करके चलना है।
तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपका कोई सुझाव या कोई शिकायत है तो वीडियो के नीचे कमेंट करना ना भूलिए। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। धन्यवाद।